हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष निकुम, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Back Bencherss Of Stocks. चलिए शुरू करेंगे आज के वीडियो को। जो भी लेवल्स मैंने दिए थे आप लोग को nifty और Bank nifty के, उनके analysis के साथ में शुरुआत करेंगे Bank nifty के साथ में। सो गाइस, सबसे पहले मार्केट में मैंने आप लोग को कल कहा था कि जो आप लोग अगर देखोगे कई सारे यूट्यूब चैनल्स को आप लोग भी फॉलो करते हो, सो आप लोग ने देखे रहेंगे, क्योंकि वीडियो में अंदर जाकर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है आप लोग को, आप लोग सीधा थंबनेल से ही उसका कंटेंट जो है वो पता कर सकते हो। सो, कई सारे लोगों ने अपने थंबनेल्स में लिखा था कि एफ I I का बाइंग जो है बहुत टाइम बाद आ गया है, सो यहाँ से एक पॉजिटिविटी जो है वो मार्केट में आ सकती है। लेकिन मैंने अपने वीडियो का टाइटल ही दिया था कि सोमवार को भारी गिरावट होने वाली है मार्केट में, और हम लोग को बहुत ही बेहतरीन मूव मिला है, बहुत ही गिरावट आज मार्केट में हम लोग को देखने को मिली है। 36,400 की पी मैंने 580 रुपीज़ पे बाई करवाई थी, जिसमें five hundred, seven hundred ninety two का ऑलमोस्ट 250 पॉइंट्स का हम लोग को प्रॉफिट हुआ है। एग्जैक्टली जब इस लेवल के इसने रिजेक्शन लिया था, अराउंड 3 मिनट कैंडल के लो के नीचे ही मैंने पीई का सेल मार दिया था, यानी कि पीई को बाई कर दिया था। इस लेवल पे मेरा Prediction था कि मार्केट डेफिनेटली यहाँ से बाउंस बैक कर जाएगा डाउन साइड की तरफ, क्योंकि यहाँ से ही अप साइड का मूव कई सारे लोगों ने बना करके रखा था। और देख लीजिए, मैंने जो आप लोगों को 36,500 का मैजिकल लेवल दिया था, इस लेवल के ऊपर कोई भी 5 मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल क्लोज नहीं हुई है आज के पूरे दिन भर में, यानी कि मार्केट जो है वो यहाँ इस लेवल पे नेगेटिव है। जो लेवल मैंने आप लोग को दिया था 35,988 का एग्जैक्टली फोर्थ टारगेट इसने हम लोग को दिया, एंड then यहाँ से इसने अपना रिवर्सल दिया है। और मैं क्यों आप लोग अपने लेवल्स को मैजिकल लेवल्स कहते रहता हूँ, इस लेवल आई मीन इस चार्ट को देख करके आप लोग समझ सकते हैं। देख लीजिए कितना बेहतरीन सपोर्ट और रेजिस्टेंस इस लेवल पे क्रिएट करता है मार्केट जब कभी भी आता है। इसीलिए मैं आप लोग को हर वीडियो में एडवाइस करता हूँ कि गाइस ट्रेडिंग व्यू पे सारे लेवल्स को ड्रॉ कर लो, ताकि प्राइस एक्शन जहाँ कहीं पे भी बने इन लेवल्स के साथ में आप लोग को ट्रेड करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो जैसे ही इस लेवल को कट किया इसने डाउन साइड में, पी साइड में एंट्री ली मैंने 36,400 से लेके 988 तक, ऑलमोस्ट हम लोग को 430 पॉइंट्स का प्रॉफिट यहाँ पे फ्यूचर के चार्ट पे हुआ है। ऑप्शंस में 250 पॉइंट्स ऑलमोस्ट हम लोग को मिले हैं। बहुत शानदार, बहुत बेहतरीन प्रॉफिट यहाँ आज के दिन हम लोग को मिला है। बात करेंगे nifty के बारे में भाई, तो देख लीजिए nifty की यहाँ पे एक कैंडल जो है 5 मिनट टाइम फ्रेम की, इसके ऊपर क्लोजिंग तो दिया था, लेकिन अगली कोई भी कैंडल ने इसका हाई ब्रेक नहीं किया था। और यहाँ पे भी देख लीजिए एकदम पिन पॉइंट हम लोग को रिजेक्शन मिला था, एंड then मारूबोजू कैंडल के बाद में हम लोग को यहाँ पे शार्प फॉल जो है वो nifty में भी देखने को मिला है। यानी कि काफ़ी अच्छा खासा पैसा जो है हम लोग को दोनों इंडेक्स में, दोनों इंडेक्स के फ्यूचर्स में और ऑप्शंस में भी बना है।
जो कि मैंने आप लोग को दो दिन एडवांस में बोला था। गाइस आप लोग का प्रॉब्लम क्या होता है बहुत सारे लोगों का कि वो लोग वेट करते रहते हैं कि किसी चैनल, telegram चैनल पे कि कोई आएगा हमें कॉल देगा फिर हम लोग ट्रेड करोगे, ऐसा नहीं होता है। सारा Prediction, इतना एक्यूरेट Prediction जा करके देख लो यूट्यूब पे भी आप लोग को कोई नहीं देगा। मैं आप लोग को दे रहा हूँ, लेवल टू लेवल दे रहा हूँ, फिर भी अगर आप लोग वेट करते रहोगे कॉल्स कोई पोस्ट करेगा या फिर मैं अपने telegram चैनल पे कॉल पोस्ट करूँगा फिर आप लोग ट्रेड करोगे, तो ऐसा नहीं होगा, कभी नहीं होगा गाइज। अगर आप लोग को प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आप लोग को खुद को सीखना पड़ेगा एक ना एक दिन जा करके, तभी जा करके आप लोग एक दिन सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाओगे, वरना आप लोग के लिए सक्सेसफुल ट्रेडर बनना या फिर बहुत टाइम तक मार्केट में टिके रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। सो आप लोग को मार्केट में टिके रहना है तो खुद से सीखना होगा। तो यहाँ पे मैं आप लोग को अपना प्राइम ग्रुप का रिसर्च जो है वो भी दिखाते रहता हूँ। यहाँ पे देख लीजिए वो सारे स्टॉक्स है, यहाँ पे जाकर के आप लोग उन स्टॉक्स का प्राइस एक्शन का भी सेटअप्स को देख लीजिए, कुछ सीखने का कोशिश कीजिए। Bank nifty में बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया है, पेट्रोनेट में पैसा डबल हो गया है, नेशनल एल्यूमिनियम में पैसा डबल हो गया। ये सारे इंट्राडे की दिखा रहा हूँ आप लोग को। परसिस्टेंट में भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट मिला, और फार्मा में भी ऑलमोस्ट 90% का हम लोग को रिटर्न मिला। और मुथूट फाइनेंस यहाँ पे मैंने रेड में आप लोग को पोस्ट किया था, क्योंकि जब ये स्क्रीनशॉट मैंने पोस्ट किया था तब मुथूट फाइनेंस में तीन हज़ार तीन सौ रुपये का लॉस चल रहा था और वो स्टॉप लॉस से एक रुपया दूर था, लेकिन उसने स्टॉप लॉस लिया नहीं, इसी लेवल से बाउंस बैक करके तीन हज़ार एक सौ बारह रुपये का प्रॉफिट इसने आज के दिन में दिया क्लोजिंग में। और होल्डिंग कॉल मैंने परसिस्टेंट की दी थी, जिस पर मैं एक शॉर्ट भी बनाने वाला हूँ कि क्यों दी थी। सो होल्डिंग में हम लोग को सत्रह हज़ार दो सौ पचास का प्रॉफिट हो गया, यानी कि एक लाख आठ हज़ार का आज के दिन का नेट प्रॉफिट जो है वो हम लोग का है। कोई भी स्टॉप लॉस हिट नहीं है, जो भी हम लोगों ने इंट्राडे की पोजीशंस बनाई थी उनमें भी लेकर के सारे स्टॉक्स को जाइए आराम से चार्ट पे चेक कर लीजिए किस टाइप का एनालिसिस प्रो ट्रेडर्स करते होंगे। जब तक आप लोग अज्यूम नहीं करोगे, जब तक आप लोग ट्रेड्स सेटअप्स को ढूंढने का कोशिश नहीं करोगे, जब तक आप लोग चार्ट्स पे जाकर के देखोगे नहीं, तब तक सीखोगे कैसे गाइस। ऑब्जर्वेशन से बड़ी यूनिवर्सिटी कोई नहीं है जो आप लोग को सिखा सके। सो आपका ऑब्जर्वेशन जितना अच्छा रहेगा उतना अच्छे से आप लोग सीख सकते हो। और चलो अगर आप लोग को ऑब्जर्वेशन नहीं है, स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है वो सारी चीज़ें नहीं भी पता है, तो भी आप लोग को पता है कि यहाँ पे मैं आप लोग को डेली बेसिस पे तीन BREAKOUT STOCKS देते रहता हूँ मेरे मैजिकल लेवल्स पे। हिंदुस्तान यूनिलीवर मैंने शेयर किया था 2107 के ऊपर बाई हो सकता है, कोई भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल क्लोज नहीं, शार्प फॉल इसमें हो गया। 2.42% पे माइनस में इसने आज क्लोजिंग दिया है। पी में कितना शानदार प्रॉफिट इसके बना होगा जाकर के चेक कर लीजिए। फ्यूचर्स में भी काफ़ी अच्छा खासा प्रॉफिट जो इसमें बना होगा। सेकंड कॉल मैंने आप लोग के साथ में H D F C asset management यानी कि H D F C A M C की शेयर की थी two thousand three hundred and two hundred and thirty eight के नीचे थ्री पॉइंट एट्टी परसेंट का इसमें फॉल हुआ है, कंप्लीट बियरिश क्लोजिंग दिया है। कितना शानदार स्टॉक सिलेक्शन होता है मेरा, आप लोग एक बार देख लीजिए। और स्टॉक सिलेक्शन क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो भी देख लीजिए। So H D F C A M C की पी में काफ़ी शानदार प्रॉफिट जो है वो हम लोग का बना हुआ है। एल टी में गैप अप ओपनिंग मिला था एंड then एक फॉल मिला था। यहाँ पे एक फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल क्लोज हो गया था, लेकिन कोई भी अगली कैंडल ने इसका हाई ब्रेक नहीं किया, यानी कि यहाँ पे कोई भी बाई साइड का एंट्री इनिशिएट नहीं हो गया। और यहाँ पे सेल साइड का इनिशिएट होने के बाद में शार्प फॉल हम लोग को एलटी में भी देखने को मिला है, एलटी के पीई में भी काफ़ी अच्छा खासा पैसा बना। तीनों का अगर मैं आप लोग को मोटा मोटा भी बोल दूँ तो कम से कम पच्चीस से तीस हज़ार रुपये सिर्फ एक लॉट के साथ में आराम से प्रॉफिट जो है वो निकल के आ गया है आप लोगों का। सो इस टाइप का आप लोगों का स्टॉक सिलेक्शन होना चाहिए, इस टाइप का आप लोग का analysis होना चाहिए, तभी जाकर के Option buying में पैसा बन सकता है, वरना Option buying कितना डिफिकल्ट है अगर आप लोग ट्रेड कर रहे हो इसके बीच में, तो आप लोग को सारी चीज़ें जो पता होनी चाहिए। तो 217 एपिसोड्स तक गाइज जो भी तीन BREAKOUT STOCKS आप लोग को देते रहता हूँ मैं, उसमें से सिर्फ एक स्टॉक पे आज तक स्टॉप लॉस हिट हुआ है। 99% की एक्यूरेसी जो है हम लोगों की बरकरार है। कोशिश करूंगा 365 डेज तक इसे बरकरार रखने की। सो अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो लाइक और कमेंट करना मत भूलिए, क्योंकि काफ़ी एफर्ट्स के साथ मैं ये वीडियो आप लोग के लिए बनाते रहता हूँ और आपके लाइक्स और कमेंट मेरे लिए मोटिवेशन का काम करते हैं, ताकि मैं अच्छे अच्छे वीडियोज़ और आप लोग के लिए एजुकेशनल बेसिस पर भी आप लोग के लिए अपलोड करते रहूँ। और गाइज अगर आप लोग मुझे telegram पे फॉलो नहीं कर रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दिया हुआ है, आप लोग मुझे telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। बात करेंगे गाइज कल की BREAKOUT स्टॉक के बारे में, पहली BREAKOUT स्टॉक के बारे में। जो भी स्टॉक्स यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सारे के सारे फ्यूचर एंड ऑप्शंस में लिस्टेड स्टॉक्स हैं, यानी कि आप लोग इसके ऑप्शंस को और इसके फ्यूचर्स को दोनों को आप लोग अपने रडार पे रख सकते हैं। अगर आप लोग ऑप्शन को सिलेक्ट कर रहे हो तो एक चीज़ पे आप लोग को हमेशा ध्यान रखना होगा कि ऑप्शन का जो स्ट्राइक प्राइस आप लोग सिलेक्ट करोगे वो इन द मनी या फिर एट द मनी होना चाहिए। आउट द मनी पे ट्रेड करने के लॉजिक्स और सेटअप्स अलग होते हैं, तो बीइंग बिगिनर आप लोग को उस चक्कर में नहीं फंसना चाहिए। प्राइस एक्शन का सेटअप बनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जब भी हम लोग लेवल टू लेवल ट्रेडिंग कर रहे हैं। मान लीजिए अगर ये हमारा बाई अबव का लेवल है, सो कोई भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल इसके ऊपर क्लोज होनी चाहिए और जब अगली कैंडल इसका हाई ब्रेक करेगी तब हम लोग मैनुअली अपने ऑर्डर्स को ट्रिगर करेंगे, ना कि इन नंबर्स पे हम लोग अपने ऑर्डर्स को लगा करके रखेंगे। यानी कि आप लोग को मार्केट को ऑब्जर्व करते रहना पड़ता है। और अगर हम लोग इस लेवल को स्टॉप लॉस के तौर पे यूज़ कर रहे हैं तो कोई भी फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल इसके नीचे क्लोज होनी चाहिए। जब अगली कैंडल इसका लो ब्रेक करेगी तब हम लोग अपने स्टॉप लॉस को मैनुअली ट्रिगर करेंगे। तो मेट्रोपोलिस कल के दिन की हमारी पहली कॉल है। यहाँ पे देख लीजिए काफ़ी शानदार जो है सपोर्ट क्रिएट करते हुए यहाँ से मेट्रोपोलिस जो है वो अपसाइड का मोमेंटम कर रहा है और यहाँ पे हम लोग को फाइव मिनट टाइम फ्रेम पे एक डबल बॉटम भी मिल गया। तो अगर यहाँ से कल एक्टिवेट हो जाता है 2015 के ऊपर बुलिश हो जाएगा। 20, 28 और 40 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। 2000 जो भी एक राउंडेड अप वैल्यू है इसके नीचे हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। इन केस अगर इसमें गाइस बाइंग नहीं आता है तो 2000 के नीचे शॉर्ट कर सकते हैं इसे। 1995, 88 और 1980 हमारे डाउन साइड के लेवल्स होने वाले, 2015 हमारा स्टॉप लॉस होगा। बात करेंगे कल के दिन की सेकंड BREAKOUT स्टॉक के बारे में, वो रहेगी रिलायंस की। रिलायंस का भी पैटर्न कुछ उसी टाइप का है जो हम लोगों ने मेट्रोपोलिस में डिस्कस किया था। तो बहुत ही शानदार सपोर्ट को यहाँ पे ये रिस्पेक्ट कर रहा है। अगर इसको एक अच्छे से वॉल्यूम के साथ में इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन करने में अगर कामयाब हो जाता है तो 2456 के नीचे रिलायंस वीक है। 48, 38 और 26 डाउन साइड के लेवल से 2470 हमारा स्टॉप लॉस।
इन केस अगर इस ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट करके बाउंस बैक कर जाता है तो 2470 के ऊपर बुलिश है। 78, 90, 2505 हमारे अपसाइड के लेवल से 2456 हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। बात करेंगे कल के दिन की तीसरी BREAKOUT स्टॉक के बारे में। सो, यहाँ पे पॉलीकैब हमारी ती, तीसरी स्टॉक होने वाली है। सो, आज इसने इस ट्रेंड लाइन के नीचे अपना क्लोजिंग जो है वो BREAKOUT देने के बाद में कर लिया है। सो, अगर ये यहाँ से ट्रैपिंग के लिए अपसाइड में मूव कर जाता है एंड then down side में आ जाता है तो 2434 के नीचे बियरिश हो जाएगा। अगर गैप डाउन ओपनिंग होता है कोई प्राइस एक्शन का सेटअप मिल जाता है तो फिर भी हम लोग इसे सेल साइड में एंटर हो सकते हैं। और गैप अप ओपनिंग के बाद में अगर आ जाता है तो फिर आप लोग को तो पता है कि फाइव मिनट टाइम फ्रेम की कैंडल क्लोज होनी चाहिए, उसके नीचे आप लोग सीधा सीधा सेल कर सकते हो। 2028, 20 और 12 डाउन साइड के लेवल से 2448 हमारा स्टॉप लॉस है। इन केस अगर कई सारे लोगों ने यहाँ पे नेगेटिव इसका व्यू बना लिया हुआ, क्योंकि यहाँ पे एक डबल टॉप भी हम लोग को दिख रहा है और डबल टॉप का आज इसने BREAKOUT भी दिया, तो कई सारे लोग हो सकता है अपने बी टी एस टी पोजिशंस को कैरी फॉरवर्ड कर कर चल रहे हो, तो यहाँ पे इन लोगों को अगर ट्रैप करने के लिए आ जाता है तो 2448 के ऊपर सुपर बुलिश हो जाएगा। 54, 62 और 74 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे, 2434 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। इसके बाद में गाइज हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे NIFTY और Bank nifty के मेरे मैजिकल लेवल्स के बारे में। अगर चैनल पे नए गाइज सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो कर दीजिए, क्योंकि वो मेरे लिए फ्यूल का काम करते हैं, मेरे मोटिवेशन का काम करते हैं। और अगर आप लोग टेलीग्राम पे फॉलो नहीं कर रहे तो जाकर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे आप लोग टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। तो गाइज जैसे हम लोगों ने डिस्कस किया था, मैं आप लोग को डेली टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ। तो देख लीजिए कंप्लीट बियरिश कैंडल हम लोग को मिली है, बहुत ही सुपर बियरिश कैंडल। अब यहाँ पे जाकर के मेरा व्यू के बारे में आप लोग पूछोगे तो कल के दिन में मुझे लग रहा है कि मार्केट जो है वो टाइम डिके करेगा, मार्केट साइडवेज चला जाएगा। मेरा व्यू इस लेवल से मार्केट में नेगेटिव ही रहेगा एटलीस्ट इस सपोर्ट लेवल तक। लेकिन यहाँ पे जो ये हम लोग को काइंड ऑफ डोजी कैंडल मिली थी, इसे भी हम लोग यहाँ पे इस लेवल पे इग्नोर नहीं कर सकते हैं। सो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है एक हल्का हल्का सा गैप डाउन के बाद में इस लेवल पे मार्केट जो है वो साइडवेज हो जाएगा। इस लेवल पे बहुत ही ज़्यादा ट्रैपिंग जो है वो हम लोग को मिलने वाला है। तो डे लो के नीचे मैं सेल में इंटरेस्टेड हूँ, सेल की क्वांटिटी मेरी कम रहेगी रेगुलर क्वांटिटी से ज़्यादा, और जब इस कैंडल का लो चला जाएगा देन मैं यहाँ पे फिर उसमें कुछ अपनी क्वांटिटीज़ को ऐड कर दूंगा एंड देन मैं फिर इसको होल्ड करके रख सकता हूँ एटलीस्ट इस लेवल तक। इसमें से बहुत ही ज़्यादा गिरावट का पॉसिबिलिटीज़ अब Bank nifty में या फिर NIFTY में नहीं है जितना इसमें स्कोप था, या आज इसमें दे दिया और हम लोगों ने इसे कैप्चर भी कर लिया है। सो नो वरीज, कल मार्केट कहाँ पे जाएगा, क्योंकि देख लीजिए गाइस हम लोग बीइंग ऑप्शन बायर हर रोज़ पैसा नहीं कमा सकते, ये तो आप लोगों को भी पता है। तो हम लोग को सेगमेंट चेंज करते रहना होता है। आज Bank nifty में अच्छा पैसा बना है, हो सकता है कल स्टॉक ऑप्शंस में अच्छा बने। ज़रूरी नहीं कि आप लोग ऑप्शन बायर हो तो रोज़ Bank nifty NIFTY में ही ट्रेड करना।
अगर आप लोग के पास में कैपिटल कम है guys, so trust me, believe me, ये आप लोगों का प्रॉब्लम है, मार्केट का प्रॉब्लम है। मार्केट का रिक्वायरमेंट है कि आपके पास में मल्टीपल ट्रेड्स करने के लिए पैसा होना चाहिए। जैसे कि अगर आप लोग Nifty Bank nifty में रिस्की ट्रेड्स करते हैं तो आप लोग स्टॉक ऑप्शंस या फिर इक्विटी में भी ट्रेड करने के लिए आप लोग के पास में कुछ पैसा होना चाहिए, ताकि अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिस्क के साथ में कुछ लॉस हो भी जाता है तो आप लोग एटलीस्ट दूसरे ट्रेड्स में से रिकवर कर सको। सो, मैंने इंट्राडे के कुछ लेवल्स आप लोग के लिए यहाँ पे ड्रॉ करके रखे हुए हैं, उस हिसाब से यहाँ पे मुझे एक डबल बॉटम भी बनता हुआ दिख रहा है। सो, एक छोटा सा हल्का सा मूव हम लोग अप साइड में यहाँ पे प्रेडिक्ट कर भी सकते हैं, क्योंकि वैसे भी आज मार्केट गिरेगा इस टाइप का prediction किसी ने नहीं किया हुआ था। और सबसे पहले अगर आप लोग चीज़ों को देखना सीखते हो तभी प्रॉफिट बना सकते हो। आज ये बड़ी वाली कैंडल हर किसी ने देखी है, कई सारे लोग पी की पोजीशन जो है वो कैरी फॉरवर्ड करके चल चुके हैं ऑलरेडी। सो इन्हीं लेवल्स पे ट्रैपिंग होता है, breakout के लेवल्स पे ही ट्रैपिंग होता है। सो जो चीज़ लोग नहीं देख रहे अगर वो आप लोग देख पाते हो तभी जाकर के आप लोग प्रॉफिट बना सकते हो। 17,230 के ऊपर Nifty का फ्यूचर बुलिश है, 270, 313, 354 और 407 हमारे अपसाइड के लेवल्स हैं। इन केस बाइंग नहीं आता है तो 17,170 के नीचे Nifty का फ्यूचर वीक है, 132, 90, 46 और 17,000 जो कि एक राउंडेड अप वैल्यू है, ये हमारा डाउन साइड का Nifty का लेवल होने वाला है। गाइस मैं फ्यूचर के चार्ट पे लेवल्स आप लोगों को देता हूँ, यानी कि फ्यूचर एंड ऑप्शंस दोनों जगह पे आप लोग ट्रेड कर सकते हैं। अब देख लीजिए गाइज, जिस टाइप का मैंने आप लोग को अगर Nifty का मैं डेली टाइम फ्रेम आप लोग को दिखा दूँ तो देख लीजिए Nifty में किस टाइप का गिरावट आया, बहुत हल्का सा गिरावट आया है। लेकिन अगर Bank nifty को देख लीजिए तो देख लीजिए Bank nifty में कंपेयर टू डेली का एक दिन पहले का कैंडल और आज का कैंडल में देख लीजिए मोर देन डबल है इस साइज का। सो यानी कि इसमें बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ चुका है। तो आप लोग को यहाँ पे पता चल सकता है कि क्यों मैंने Nifty का पी नहीं दिया था अपने प्रीमियम ग्रुप में, क्यों मैंने अपने प्रीमियम ग्रुप में Bank nifty का प्रीमियम दिया था। सो आप लोग को सेगमेंट जो होता है ना वो वाइजली बहुत ज़्यादा सेलेक्ट करना पड़ता है जब भी आप लोग ट्रेडिंग कर रहे हो। रोज़ Nifty में पैसा नहीं बनता है, रोज़ Bank nifty में भी पैसा नहीं बनता। आप लोग को अपना कंफर्ट के हिसाब से और आप लोग को कौन सा इंडेक्स में ज़्यादा फॉल या फिर गेन आ सकता है उस हिसाब से प्रेडिक्ट करना होता है और उस हिसाब से आप लोग को ट्रेड करना पड़ता है। इसलिए मैंने Nifty में ट्रेड नहीं किया था, Bank nifty में ट्रेड किया। तो 36,230 के ऊपर Bank nifty का फ्यूचर जो है वो बुलिश है। पहले एक बार आप लोग को डेली टाइम फ्रेम पे दिखा देता हूँ। सो देख लीजिए गाइज, यहाँ से डेली टाइम फ्रेम पे जो है Bank nifty भी इन लेवल्स पे सपोर्ट ले रही है। सो यहाँ से एक हल्का सा बाउंस बैक हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। आज के दिन के डे लो के नीचे मैं इंटरेस्टेड हूँ। सेम पैटर्न यहाँ पे बना है, देख लीजिए यहाँ पे Bank nifty ने सपोर्ट क्रिएट किया था और यहाँ पे इसने रेजिस्टेंस लिया था। तो अगर डे लो भी चला जाता है तो हम लोग को एक हल्का सा ही मोमेंटम जो है कल के दिन में डाउन साइड में मिलने वाला है। सो मैं अपनी क्वांटिटीज़ को रिड्यूस कर दूंगा, मार्केट यहाँ से गिर जाएगा लेकिन फिर भी मैं रिड्यूस कर दूंगा क्योंकि जिस टाइप का मूव मुझे आज मिला है कल नहीं मिलने वाला। कल मार्केट जो है वो साइडवेज होने का चांस ज़्यादा है। 36,230 के ऊपर Bank nifty का फ्यूचर बुलिश है। 324 Four hundred and forty three, five hundred and sixty और सेवन हंड्रेड एंड थर्टीन हमारे अपसाइड के लेवल्स होने वाले हैं। इन केस अगर इसमें बाइंग नहीं आता है तो थर्टी सिक्स थाउजेंड हंड्रेड के नीचे Bank nifty का फ्यूचर वीक है। Thirty six thousand twenty two, thirty five thousand nine hundred thirty two, eight hundred and twenty six और थर्टी फाइव थाउजेंड सेवन हंड्रेड हमारे डाउन साइड के लेवल्स होने वाले। तो गाइज मैंने अपने बेहतरीन तीन BREAKOUT STOCKS उनके टारगेट, लॉजिक्स और लेवल्स के साथ में आप लोग के साथ में शेयर करके रखे हुए हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। telegram पे फॉलो नहीं कर रहे तो telegram पे फॉलो कर लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक भी दिया हुआ है। और सबसे इंपॉर्टेंट, अगर वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। Thank you so much guys.